अस्सलामउं आलेकूम मैं जुलेखा आरफाद जुलेखास किचिन से तो चलिए, आज हम बनाते हैं बढ़ियासY चिक्केन मयोससेज। बहुत किपैरीन घर पर बनते हैं बहुत कम मसालों से लेकिन बहुत ही डुलशउस बनते हैं। चलिए सपयारण यानि ordinary ingredients से extraordinary chicken mayo sandwiches बनाते हैं चलिए यह है चर्वी निकाली हुवी, दो-तीन पाने से दोई हुवी आधा किलो chicken bowl-less medium pieces हैं और आप चाहें तो breast portion ले सकते हैं मैंने thigh portion लिया, इसे पतीली में दाल दीजिए एक कप पानी दाल दीजिए एक चोटा चाय का चमच अधरक लसन का paste भी दालिए चुटकी भर नमक और वनफोट चोटा चाय का चमच काली मिर्च दाल दीजिए एक तेजपत्ता दाल कर इसमें उबाल आ जाने दीजिए एक बार चला लीजिएगा, जब अच्छा उबाल आ जाए और एक बार तब उबाल आने के बाद भी चला लीजिए शलो आज करके इसे ढख कर तकरीबन कुछ समय के लिए पकने दीजिए तब तक पकाएं जब तक चिकन पूरी तरीके से गल नहीं जाती तब तक जब जिकन गल जाए तो इसे चूला फास्ट आज करके जो पानी आपको देख रहा है ये सारा कम्प्लीटली ड्राय कर दीजिए आप पूरी तरीके से ड्राय कर सकते बड़ हमेशा मैं क्या करती हो एक दो टेबल स्पून जितना पानी हमेशा रहने देती हो बड़ आप पूरी तरीके से ड्राय कर लीजिए चूला कर दीजिए बंद और तेज पत्ता जो हमने दाला था उसे फेक दीजिए और बहुत अच्छे से इसे ठंडा होने पर श्रेट कर लीजिए अब आप चाहें तो काटो की मदद ले सकते हैं अब फिर बढ़िया से दुनों हाथ हैं मेरे तो साफ ही हैं तो मैं उनी से ही इसको श्रेट करके इसे साइट पर रख देती हूं एक फ्राय पैन के अंदर थोड़ा सा तेल दाल दीजिए एक चुटचे का चमच बारिक टा हुआ लसन दालकर इसे फास्ट आच पर एक मिनट तक फ्राय कर लीजिए जब फ्राय हो जाए तो यहाँ पर में दाल देती हूं एक मीडियम साइज की प्यास आप चाहें तो एक चूटी प्यास दाल सकते हैं बारिक कटी हुई यह दुनों सिम्ला मिर्च है मैं साइट पर रखती हूँ बाद में बताऊंगी आपको अब इसे फास्ट आज पर बार-बार चलाते हुए फ्राय कर लीजिए प्यास को तब तक फ्राय कीजिए जब तक यह थोड़ी सी नम नहीं हो जाती और यह देखे सकते हैं आप नम हो गई तो यह जो चिकिन मैंने सारी श्रेट करके रखी थी यह सारी डाल देती हूँ वन फोट कप बारिक कटी हुई सिम्ला मिर्च लाल वाली और वन फोट कप बारिक कटी हुई सिम्ला मिर्च हरी वाली यह भी डाल देती हूँ नम्मक दाल दीजिए, स्वाद अनूसार और काली मिर्चों का पौदर में यहां आदा चुड़ चैका चमच दाल रहे हूँ और आदा चुड़ चैका चमच गरम मसाले का पौदर भी दाल दीजिए अब यहाँ आपने मिजान थोड़ा अगर बराना है गरम मसाले के powder का तो आप बढ़ा सकते हैं चूला मीडियम आज करके इसे बार बार चलाते हुए एक मिनिट तक fry कर लीजिए जब एक मिनिट हो जाए तो चूले को कर दीजिए बंद दोर इसे थंडा हो जाने दीजिए जब थंडा हो जाए तो इसे एक प्याले में निकाल लीजिए और अच्छी खासी थंडा हो गया यह मिक्स्चर तो इसमें मैं दाल देती हूँ पांच टेबिल स्पून मायोनीज आप चाहे तो बाजार के ले सकते हैं आप चाहे तो घर की बनी उवी भी दाल सकते हैं अब मायोनीज मैंने कम दाला है और चिक्केन आप देख सकते हैं भरपूर जादा दिख रही है यह तो आपको मायोनीज जादा दालना है तो आप जादा दाल सकते हैं उसे साबसे बाकी के सॉसे भी अज़ेस्ट कर लीजिएगा मुझे हलका सा काली मिर्चों का पॉडर कम लग रहा है तो मैंने वन फोट छोड़ा चाय का चमश दाला है यह ऑप्शनल है अब इसे दाल कर मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और अब हम आते हैं ब्रेड की ओर धाग दीजिए जब आप धाग दें तो इसके ऊपर मैं मक्खन लगा देती हूँ ब्रेड के ओपर सेखने के लिए साइट पर तब्वे को फास्ट आज पर हलका सा गरम कर दीजिए जादा मत करम कीजिएगा जब हलका गरम हो जाए तो चूला मीडियम आज कर दीजिए और जो मक्खन लगा हुआ साइड है वो नीचे की साइड लगा दीजिए जो ब्रेड को और ऊपर की साइड पे भी मक्खन इस तरीके से 4 ओर स्प्रेड कर दीजिए और चूले को कर दीजिए slow आज और इसे तब तक पकने दीजिए जब तक पीछे की और light golden brown नहीं हो जाते side by side मैंने दो sandwiches और prepare कर लिया और ये इतने से ही बचे हैं, mixture बचा है अब इसे पलट दीजिए थोड़ी देर के बाल और इसे तरीके से उलट-पलट करते हुए, slow आज पर पकने दीजिए, तब तक पकाएं जब तक आपको properly light golden brown यानि सुनेरी कलर चारो और ना मिल जाए दोनों और से, तब तक इन्हे उलट-पलट करते हुए, सेख लीजिए मैंने चूला slow पर रखाए, आप चाहें तो medium कर सकते हैं, अब जब दोनों और से light golden brown हो जाए, तो इन्हें निकाल लीजिए, बाकी के दोनों sandwiches भी इसी तरीके से roast कर लीजिए, तब वे के ऊपर slow आज पर, अचाँ मक्कन लगाना मत भूलिएगा, उलट-पलट दोनों और पर, अब इनकों इस तरीके से, बीच में से काट लीजिए और ये आप देख सकते हैं, बढ़िया सा हमारा chicken mayonnaise sandwich ready है, मैंने mayonnaise कम दाला है, आप चाहें तो mayonnaise को बढ़ा सकते हैं और जो भी spices वगरा हैं, इस recipe में आप आपके स्वाद अनूसार कम या जादा कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगी हो, तो एक like तो बनता है, एक like कर दीजिए इस वाले वीडियो को, और उससे जादा अच्छी लगे तो अपने family और friends में इस वाले वीडियो के link जरूर forward कीजिएगा, ये देखिए दूसरे भी मेरे बंद चुके हैं, मैं कर देती हूँ चूला बंद और बढ़िया से दिख रहे हैं इससे भी मैं काट कर सर्फ कर देती हूँ इसी तरी किसे मैंने कुछ sandwiches, वो भी chicken के sandwiches की recipe मेरे channel पर upload की, आप लोगों के लिए link description के अंदर है, या फिर आप sandwiches by जुलेखास kitchen, यह जो मैंने भी कहा यह यूट्यूब के search button पर आप आलेंगे ना और click करेंगे, तो मेरी सारी chicken की sandwiches की recipes मिल जाएगी, है ना बड़ी आसी बात? अच्छा, अगर आप यह बहना आएं यह recipe, तो मेरे साथ comment section में जरू शेयर कीजिएगा, मुझे आपके comments में बहुत अच्छा लगते हैं, विससे आजिर होंगी नाइशानदार दमदा recipe के साथ, until then take care, ala hafiz, bye bye